Good day to all of you. आज की क्लास में आप कुछ नया सीखेंगे, लेकिन आइए उससे पहले पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं काउंट इफ और काउंट इफ्स का उपयोग क्यों करते हैं? काउंट इफ का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा में से किसी एक कंडीशन के अनुसार किसी कॉलम अथवा रो में से उसे काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ का उपयोग करेंगे। काउंट इफ्स फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा के रो अथवा कॉलम में से किसी डेटा को दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं सम इफ और सम इफ्स में क्या अंतर होता है? सम इफ फॉर्मूला के द्वारा आप किसी डेटा में से किसी भी एक नेम अथवा किसी दूसरी कंडीशन के अनुसार सम अथवा टोटल निकाल सकते हैं। सम इफ फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा में से दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार उसका नेम अथवा टोटल निकालना चाहते हैं तो आप इसके लिए सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं अरेंज विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? अरेंज विकल्प के उपयोग से आप अपने ऑब्जेक्ट को अलग-अलग ऑर्डर में चेंज कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं एवरेज इफ फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? इसके लिए सिंटैक्स क्या होता है? एवरेज इफ फॉर्मूला के अनुसार आप किसी डेटा में से किसी एक डेटा के अनुसार उसका एवरेज निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है average if range semicolon criteria average range. क्या आप जानते हैं कमेंट्स विकल्प के द्वारा आप क्या-क्या कर सकते हैं? कमेंट्स के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के सेल के बारे में कोई भी कमेंट्स दे सकते हैं। यह कमेंट्स आप स्प्रेडशीट के पेज मार्जिन में शो होगा। अब आप अपने कंप्यूटर को ऑन करें, स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन करें। आइए अब जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज आप सभी टूल मेन्यू के बचे हुए ऑप्शन के बारे में सीखेंगे, जैसे कि spelling, detective, goal seek, solver, scenario, share document, merge document, protect document, cell content और कुछ फॉर्मूलाओं के बारे में भी सीखेंगे, जैसे कि text, left, right, mid, find, search, substitute, length, trim.
सामने दिए गए डेटा को अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट में टाइप करें। अब आप दूसरी सीट पर जाएँ और वहाँ पर कुछ गलत वर्ड को किसी सेल में टाइप करें। क्या आप बता सकते हैं कि स्प्रेडशीट में जो गलत स्पेलिंग टाइप किया है उसे कैसे ठीक करेंगे? इसके लिए आप स्पेलिंग विकल्प का उपयोग करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्पेलिंग विकल्प के द्वारा अपने Text और वर्ड को कैसे ठीक करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं स्पेलिंग चेक ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, स्पेलिंग चेक की मदद से आप जो भी आपने रॉन्ग वर्ड लिखा है उसे आप ठीक कर सकते हैं। हमने सेकंड सीट को सिलेक्ट किया, हमने पहले सीट पे वापस आ गए। अब हम यहाँ पे कोई भी एक वर्ड को टाइप करेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हम यहाँ पे कंप्यूटर लिखना चाहते हैं। ये सिर्फ आपके एग्जाम्पल के लिए है, समझने के लिए। हमने यहाँ पे कंप्यूटर को लिखा, हमने उसकी स्पेलिंग जानबूझ के यहाँ पे हमने गलत लिखा, तो देख सकते हैं वो नीचे रेड कलर की आ रहा है। अब हम चाहते हैं कि ये इसे सही स्पेलिंग के साथ रिप्लेस करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम टूल्स पे जाएंगे, स्पेलिंग पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं जो रॉन्ग स्पेलिंग लिखा हुआ है वो यहाँ पे रेड कलर से हाईलाइट हो रहा है। फिर जो सजेशन बॉक्स है उसके अंदर इसे रिलेटेड वर्ड्स आएंगे, जो करेक्ट वर्ड है उसको सेलेक्ट कर लें और चेंज पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ से क्लोज कर दें या यहाँ से क्लोज किया हमने, तो आप देख सकते हैं जो हमने कंप्यूटर को गलत लिखा था अब उसे हमने सही वर्ड के साथ उसे रिप्लेस कर दिया। तो इस प्रकार से आप स्पेलिंग विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प डिटेक्टिव का है। डिटेक्टिव विकल्प का उपयोग आप जब करते हैं, अगर आपने कोई फॉर्मूला किसी सेल में लगाया है तो वह आपको लाइन के द्वारा दिखा देगा कि आपने इसका उपयोग कहाँ से किया है। डिटेक्टिव विकल्प के अंदर बहुत से ऑप्शन होते हैं जिनका उपयोग आप अलग-अलग कार्यों के लिए कर सकते हैं, जैसे कि trace precedent, remove precedent, trace dependent, auto refresh इत्यादि विकल्प होते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं डिटेक्टिव का उपयोग कैसे करते हैं। यहाँ पर हमने कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं और उसको हमने यहाँ पर टोटल किया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो हम इसको पहले सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को टूल्स मेन्यू पे लेके जाएंगे।
डिटेक्टिव पे लेके जाएँगे तो यहाँ पे बहुत प्रकार के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। Trace precedent, remove precedent, trace dependent, remove dependent, all tracks. तो हमने पहले जो ट्रेस प्रेसिडेंट है उस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे इसने क्या किया, जहाँ पे फॉर्मूला यूज हुआ है तो उसको यहाँ पे हाईलाइट कर दिया कि यहाँ पे फॉर्मूला यूज हुआ है एक एरो के द्वारा। अगर आपको इसको हटाना है तो इसके लिए डिटेक्टिव पे जाएंगे, डिटेक्टिव पे गए, रिमूव प्रेसिडेंट पे क्लिक कर दिया। हमने इसको सेलेक्ट नहीं किया था तो पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद टूल्स पे जाएंगे, डिटेक्टिव पे जाएंगे और रिमूव प्रेसिडेंट पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पे हाईलाइट होकर एरो आ रहा था उसे यहाँ से हटा दिया। इसको फिर से सेलेक्ट करें, टूल्स पे जाएं, ट्रेस डिपेंडेंट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे कुछ नहीं हुआ। टूल्स पे जाएं, अगला ऑप्शन रिमूव ऑल ट्रैक का है, ट्रेस एरर है। अगर ट्रेस एरर पे क्लिक करेंगे, जो भी जहाँ पे भी आपने फॉर्मूला लगाया है और जो आपने गलत फॉर्मूला यूज़ किया है तो उसको यहाँ पे हाईलाइट करके दिखाएगा। यहाँ पर जहाँ पे एरर लिखा हुआ था आप देख सकते हैं, वहाँ पे हमने सम if formula का यूज़ किया था, जो हमने गलत फॉर्मूला यूज़ किया था, तो उसको इसने यहाँ पे एरो के द्वारा हाईलाइट कर दिया कि यहाँ पे फॉर्मूला गलत यूज हुआ है, तो उसे ट्रैक करके दिखा दिया। इसी प्रकार से फिर से टूल्स पे जाएं, डिटेक्टिव पे क्लिक करें, मार्क इनवैलिड वंस, उस सेल पे यहाँ पे मार्क कर दिया जहाँ पे इनवैलिड है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। टूल्स पे जाएं, फिर से डिटेक्टिव पे क्लिक करें, फिल मोड, जब फिल मोड पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके के पॉइंटर की जगह यहाँ पे एक, जैसे हम कलर फिल करते हैं तो बॉक्स बन कर जाता है तो बाल्टी की टाइप के, उसी तरीके यहाँ पे फिल मोड में ये एक्टिव हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से डिटेक्टिव पे क्लिक करें, अगर फिल मोड से आप वापस आना चाहते हैं टूल्स पे क्लिक करेंगे, डिटेक्टिव पे क्लिक करेंगे। अगला ऑप्शन रिमूव ऑल ट्रैक का है, उस पर जब क्लिक करेंगे तो जो भी आपने इस पे प्रेसिडेंट लगाया था, जो भी ये ट्रैक किया था, तो उसको यहाँ से हटा देगा। हर प्रकार की ट्रैकिंग को यहाँ पे हटा देगा। फिर से टूल्स पे क्लिक करें, डिटेक्टिव पे जाएं। अगर आप फिल मोड से बाहर आना चाहते हैं तो फिल मोड को फिर से सेलेक्ट कर लें, तो आपका पॉइंटर पहले जैसे हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप डिटेक्टिव का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं गोल सीक विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? गोल सीक विकल्प के उपयोग से आप अपने सेल में जो भी वैल्यू लाना चाहते हैं, उसे गोल सीक की मदद से बदल सकते हैं। याद रहे कि यह कंडीशन सिर्फ किसी फॉर्मूला पर ही काम करेगा। जैसे कि मान लीजिए आपके तीन सब्जेक्ट के मार्क्स कुछ इस प्रकार से हैं, 50, 70, 75, जिसका टोटल 195 है। अब आप चाहते हैं कि यह टोटल मार्क्स 200 हो तो आप गोल सीक का उपयोग करेंगे, जिसके द्वारा ऑटोमेटिक आपके एक सेल के सब्जेक्ट के मार्क्स को बदलकर 200 कर देगा। पर इसके लिए आपको वैल्यू सेल और टारगेट वैल्यू को खुद से डिफाइन खुद से डिफाइन करना होगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं गोल सीक विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा गोल सीक का उपयोग करना सीखते हैं। गोल सीक की मदद से आप मान लीजिए आपके पास कुछ डेटा है, आपने उसको टोटल किया, टोटल करने के बाद उसकी वैल्यू कुछ जो भी वैल्यू है वो वैल्यू आ रहा है, लेकिन उसकी टारगेट वैल्यू आप चाहते हैं कि कुछ टारगेट वैल्यू दिया गया है, आप चाहते हैं किसी एक सेल को चेंज करके जो टारगेट वैल्यू है उससे मैच करे, तो इसके लिए हम गोल सीक का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ सीट टू पे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले से ही कुछ डेटा को टाइप किया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे टीम ए बी सी एक तीन टीम है, round one, round two, round three. हर एक राउंड में कुछ नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे टीम आपको दिखाई दे रहा है, ये डेटा हमने बनाया हुआ है। आप भी इसको देख के अपने सीट पे टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देख सकते हैं ए बी सी तीन टीम है, तीनों राउंड में अलग अलग नंबर है, लेकिन आप देख सकते हैं इनका टोटल वैल्यू 597 है। इसके अंदर टीम सी जिसका है राउंड थ्री में इसका नंबर नहीं है। यहाँ पे जो टोटल टारगेट वैल्यू है यहाँ पे 660 है। हम चाहते हैं जो इन इनका सम करने पे जो 597 आया है वो वैल्यू टोटल वैल्यू 660 आना चाहिए। तो इसके लिए कितना वैल्यू राउंड थ्री में सी का आए जिससे वैल्यू 660 आ जाए, तो इसके लिए हम गोल सीक का उपयोग करेंगे। टूल्स पे जाएंगे, वहाँ पे क्लिक किया तो एक बॉक्स आ जाएगा, तो गोल सीक ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। जो हमारा फॉर्मूला सेल है जिसके ऊपर हमने टोटल वैल्यू लगाया हुआ है उसे सेलेक्ट करें जहाँ पे 597 है, क्योंकि हमें इसको चेंज करना है।
अब जो टारगेट वैल्यू है, जितना हमें आपको वैल्यू चाहिए, वो वैल्यू यहाँ पे टारगेट वैल्यू यहाँ पे टाइप करेंगे। हमारा टारगेट वैल्यू 660 है तो हम यहाँ पे 660 लिखेंगे। फिर यहाँ पे वेरिएबल सेल है। वेरिएबल सेल मतलब किस सेल को आप चेंज कराना, किस सेल को आप चेंज कराना चाहते हैं जिसके अंदर कुछ वैल्यू आ जाए, जिससे जो टारगेट वैल्यू से वो मैच कर जाए। तो यहाँ पे सी सेल जो सी है एफ फाइव इसके अंदर कितना वैल्यू आना चाहिए कि यहाँ पे 660 वैल्यू आंसर आ जाए। उसको सेलेक्ट करेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है goal seek successfully insert result. जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं, हम यस पे क्लिक किया तो यहाँ पे 63 एफ फाइव की वैल्यू 63 आना चाहिए, जिससे जो टोटल वैल्यू है वो 660 आ जाए। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे 63 आया, अब इसकी टोटल वैल्यू 660 आ गई। तो इस प्रकार से आप गोल सीक का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं Solver विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? Solver विकल्प की मदद से आप किसी रेंज की वैल्यू से टारगेट सेल की वैल्यू को बदल सकते हैं। यहाँ पर एक से ज़्यादा सेल की रेंज को दे सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं Solver option से क्या होता है। आइए वीडियो को देखकर Solver का उपयोग करना सीखते हैं। Solver के उपयोग से आप जो भी टारगेट वैल्यू है उसके अंदर जो वेरिएबल चेंजेस वैल्यू है उसमें एक या एक से ज़्यादा वैल्यू को चेंज करके जो टारगेट वैल्यू है उससे आप मैच करा सकते हैं। हमने सीट थ्री पे क्लिक किया है, यहाँ पे हमने पहले से कुछ डेटा को टाइप किया हुआ है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप भी चाहें इस डेटा को देखकर टाइप कर लें, इसका उपयोग कैसे करना है। यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पे 49 है और variable A B C B one B two B three है और वैल्यू उसका हर एक का वैल्यू दिया हुआ है। तो इन सब का जो हमने टोटल सम किया वो सम 49 आया है, आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है 49 इनका सम है। अब हम चाहते हैं जो ये 49 है इसकी जगह जो वैल्यू आना चाहिए वो कुछ और वैल्यू आना चाहिए। यहाँ पर हमने टारगेट वैल्यू को सेट किया, हमने यहाँ पर टारगेट वैल्यू 100 लिखा। अब हम चाहते हैं जो 49 है, 49 की जगह टारगेट वैल्यू 100 आना चाहिए। इन तीनों वैल्यू में से किसी भी वैल्यू को चेंज करें, चेंज करने के बाद जो इसका टोटल है वो 100 आए। तो इसके लिए हम Solver का उपयोग करेंगे।
जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर हमें चेंजेस लाना है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। ये टारगेट वैल्यू को हमने सेलेक्ट किया, टूल्स पे गए, सॉल्वर पे क्लिक किया। सॉल्वर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टारगेट सेल, हमने ऑलरेडी टारगेट सेल को सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पर आप देखते हैं। फिर ऑप्टिमाइज रिजल्ट मैक्सिमम करना है, मिनिमम करना है या वैल्यू ऑफ करना है। मैक्सिमम में क्या करेगा, जो इनमें से जो मैक्सिमम वैल्यू होगा उसे मैक्सिमम वैल्यू में लाएगा वो। अगर इस पर क्लिक करके ओके पे क्लिक कर दें, हमने जिस सेल को भी आपको सेलेक्ट करना है उस सेल को आप सेलेक्ट करें जिसे आप चेंज करना चाहते हैं, फिर सॉल्व पे क्लिक कर दें। उस सेल को इसने जीरो बना दिया और जो इसकी मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे वो थर्टी फोर आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसको रिजल्ट को रखना चाहते हैं तो कीप रिजल्ट पे कर दें, नहीं तो प्रीवियस रिजल्ट पे क्लिक कर दें। हमने प्रीवियस रिजल्ट पे क्लिक कर दिया तो ये पहले जैसे आ गया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। इसी प्रकार से अगर मिनिमम वैल्यू फाइंड करना है तो यहाँ से मिनिमम वैल्यू को फाइंड करके दिखाएगा। हमने सेल को सेलेक्ट किया, फिर सॉल्व पे सिर्फ क्लिक कर देंगे। अगर रिजल्ट रखना चाहते हैं तो कीप रिजल्ट पे क्लिक करें, नहीं तो प्रीवियस वन पे क्लिक कर दें। ये पहले जैसे आ गया। अब हमारा काम क्या था, जो हमारी 49 है, हम इस 49 को यहाँ पे टारगेट वैल्यू हमें 100 में रखना है। हम चाहते हैं जो वैल्यू है इनमें से कोई से भी वैल्यू चेंज हो, वो वैल्यू चेंज होके जो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, जो टारगेट है, वो 100 आ जाए। तो हमने वैल्यू ऑफ जो थर्ड ऑप्शन उसको सिलेक्ट किया। कितनी वैल्यू हमें चाहिए वो वैल्यू हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने यहाँ पे 100 टाइप किया। 100 टाइप करने के बाद पहला है बाय चेंजिंग सेल, किस सेल को आप चेंज करना है। यहाँ पे आप मल्टीपल सेल को चेंज कर सकते हैं, लेकिन गोल सीक के अंदर क्या है, सिर्फ आप वहाँ पे एक सेल ही चेंज होता है। हमने सिर्फ एक सेल यहाँ पे सिलेक्ट किया और फिर सोल्व पे क्लिक किया, कीप रिजल्ट। जो वैल्यू है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको चेंज कर दिया, 66 आ गया और जो टोटल इसका सम है वो यहाँ पे 100 आ गया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हमें चाहिए जो ये 100 है इसकी टारगेट वैल्यू अब 200 आनी चाहिए। पहली बार हमने एक सेल को चेंज किया था, अब हमें दो सेल को चेंज करना है। हम चाहते हैं कि इस बार मल्टीपल सेल चेंज हो, उसके लिए हमने पहले टारगेट वैल्यू उसको हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, टूल्स पे गए और सॉल्व पे क्लिक किया। सॉल्व पे हमने क्लिक किया, टारगेट सेल हमारा पहले से क्लिक है। जहाँ पे वैल्यू ऑफ लिखा हुआ है वहाँ पे हम टारगेट वैल्यू जो 200 है उसको हम करेंगे बाय चेंजिंग सेल। यहाँ से दो सेल को आप चेंज कर लें। हमने दो सेल यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे दो सेल सेलेक्ट है और सॉल्व पे क्लिक कर दिया। सॉल्व पे क्लिक करने के बाद फिर कीप रिजल्ट पे क्लिक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों सेल की वैल्यू है वो चेंज कर दिया इसने। एक की वैल्यू 196 कर दिया, दूसरे की वैल्यू जीरो कर दिया।
सिनेरियो का उपयोग किस लिए करते हैं? सिनेरियो विकल्प का उपयोग आप जब करेंगे अगर आपने कोई रो अथवा कॉलम में कोई वैल्यू टाइप की है और दोबारा से उसके अंदर कोई वैल्यू टाइप किया है, अब आप चाहते हैं कि पहली वाली वैल्यू और दूसरी वाली वैल्यू दोनों देखना चाहते हैं कि पहले कौन सी वैल्यू था और अब कौन सी, तो आप सिनेरियो की मदद से नेम में डिफाइन कर सकते हैं। आप इसका उपयोग नेविगेटर से भी कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं सिनेरियो विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सिनेरियो का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, सिनेरियो की मदद से आप किसी भी सेल के अंदर जो भी कुछ टाइप किया है उसके साथ आपने उसे इरेज करके दोबारा से जो टाइप किया है, आप दोनों की वैल्यू को जान सकते हैं कि दोनों हमने पहले क्या लिखा था और बाद में क्या लिखा था। दोनों को अगर देखना चाहते हैं तो आप दोनों को देख सकते हैं, या उससे ज़्यादा जितनी बार भी आप उसको इरेज करके नया वर्ड को टाइप करेंगे आप उनको भी आप सिनेरियो की मदद से उनको देख सकते हैं। हमने सबसे पहले कुछ Text को हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने एक जहाँ पे टीम ए बी सी लिखा था उसको हमने एक सीट से कॉपी करके दूसरे सीट पे हमने पेस्ट कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसको सेलेक्ट किया जितने भी सेल के अंदर लिखा है। अब हम इसके ऊपर सिनेरियो लगाएंगे। सिनेरियो लगाने के लिए अपने पॉइंटर को टूल्स मेन्यू पे लेके जाएंगे, वहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सिनेरियो पे क्लिक कर देंगे। तो पहले यहाँ पे नेम ऑफ सिनेरियो आ रहा है, जो भी आप नेम देना चाहते हैं सिनेरियो को वो नेम यहाँ पे आप दे दें। हमने उसको इरेज किया पहले, इरेज करने के बाद यहाँ पे हमने सी एस लिखा। यहाँ पे सेटिंग में पहले से डिस्प्ले बॉर्डर, कॉपी बैक और प्रिवेंट चेंजेस का ऑप्शन सेलेक्ट है। डिस्प्ले बॉर्डर से यहाँ पे बॉर्डर दिखा देगा, कॉपी बैक जो भी करेंगे उसके बाद मिटा के वो सारे आपको यहाँ पे दिखाई देगा। हमने यहाँ पे ओके क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद इस तरीके आप देख सकते हो जो हमने Text लिखा था उसके ऊपर बॉर्डर लग के आ गया है और यहाँ पे एक एरो का निशान भी बन के आ गया। जब आप इस एरो के निशान पे क्लिक करेंगे, जो आपने सिनेरियो का नेम दिया था वो सिनेरियो का नेम यहाँ पे आपको शो होगा लिस्ट के अंदर, जैसे कि आपको वीडियो के अंदर दिखाया जा रहा है। हमने इसको फिर से सेलेक्ट किया। अब हम इसके ऊपर फिर से सिनेरियो लगाएंगे। इसके लिए हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद टूल्स पे जाएंगे, टूल्स पे क्लिक किया, बॉक्स आ गया। फिर से scenario option को सिलेक्ट कर लेंगे। scenario option को सिलेक्ट करने के बाद फिर से सिनेरियो का नाम दे दें, जो भी आप नाम देना चाहते हैं। इस बार हमने यहाँ पे सी एस वन नाम दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, और फिर ओके पे क्लिक कर दिया।
ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। उसी तरीके जैसे आप देख सकते हैं ड्रॉप डाउन बटन आ गया। अब जो इसके अंदर जो Text लिखा हुआ था, उस Text को हम यहाँ से इरेज कर देंगे। उसकी जगह हमने यहाँ पे नंबर्स लिख लिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप चाहते हैं जो पहले जो लिखा हुआ था, जो Text हमने सी एस वन को सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सी एस वन फिर ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक किया, दूसरा सिनेरियो सी एस वन उसमें जो नंबर लिखा है तो यहाँ पे नंबर। तो आप सिनेरियो की मदद से आप दोनों Text को देख सकते हैं। इस तरीके से आप सिनेरियो का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं शेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग किस लिए करेंगे? शेयर डॉक्यूमेंट के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के डेटा को आप अपने सिस्टम के साथ दूसरे सिस्टम से शेयर कर सकते हैं। इसके लिए आपके सिस्टम सर्वर के साथ जुड़ा होना चाहिए। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं शेयर डॉक्यूमेंट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं शेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। शेयर डॉक्यूमेंट की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे यूजर के साथ शेयर कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए जो आपका सिस्टम है वो सर्वर से कनेक्ट होना चाहिए, तभी वो शेयर होगा। आइए वीडियो को देख के सीखते हैं कैसे इसका उपयोग करते हैं। टूल्स पे जाएंगे, वहाँ पे क्लिक किया, शेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है, एक बॉक्स आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन एक यहाँ पे पूछा जाएगा, share this spreadsheet with other user, उस पर आप क्लिक करते हैं, फिर ओके पे क्लिक कर दें। यहाँ पर पूछे do you want to continue, yes पे क्लिक कर दें। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखते हैं टाइटल बार में क्लास सेवन शेयर्ड। अगर इसके साथ जो दूसरा कनेक्ट सर्वर अगर कनेक्ट है तो वो इस स्प्रेडशीट को यहाँ से यूज कर सकता है, उसका उपयोग यहाँ से वो कर सकता है। अगर इसको आपको अनशेयर करना है, उसको हटाने के लिए आप फिर से टूल्स पे जाएंगे, वहाँ पे क्लिक करेंगे, शेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, जो हमने टिक बॉक्स पे क्लिक किया था उसको अनसेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने उसको अनसेलेक्ट किया। अनसेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे, share mode of spreadsheet hide all other users of the shared spreadsheet to merge back their work. जो हमने इसे शेयर किया था ये उन सभी दूसरे यूजर को ये हाइड कर देगा, फिर वो इस डॉक्यूमेंट को नहीं देख पाएंगे। येस पे क्लिक करने के बाद जो आपका डॉक्यूमेंट है वो पहले जैसे हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप शेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट का है। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट से आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट में पासवर्ड लगा सकते हैं, जिसके द्वारा आप अपने शीट को सुरक्षित रख सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने पूरे डॉक्यूमेंट या शीट पर पासवर्ड को लगा सकते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं प्रोटेक्ट सीट का उपयोग कैसे करते हैं। प्रोटेक्ट सीट से क्या होता है? सबसे पहले अपने पॉइंटर को टूल्स मेन्यू पे लेके जाएँ, वहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर अपने पॉइंटर को प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पे लेके आएँ और प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे क्लिक किया, सीट पे हमने प्रोटेक्ट सीट पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है protect this sheet and content of locked cell. यहाँ पे पहले से टिक है तो हमने इसको पहले सेलेक्ट कर रखा है। फिर पासवर्ड लगाना चाहते हैं आप, वो यहाँ पे पासवर्ड लगा दें। हमने यहाँ पे पासवर्ड लगाया, फिर कंफर्म किया पासवर्ड को, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। अब ये जो हमारा जो करंट सीट है जिसे हमने सेलेक्ट किया था, ये सीट अब लॉक्ड हो गया है। इसके अंदर आप कुछ भी टाइप नहीं कर सकते, कोई कोई भी दूसरा यूजर इसके अंदर कोई भी कुछ एडिटिंग नहीं कर सकता। जैसे कोई टाइप करेगा तो इस तरह का नोटिफिकेशन आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसके अंदर कुछ भी टाइप या कुछ भी डिलीट नहीं कर सकते। इसी प्रकार से आप डॉक्यूमेंट को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं सेम इसी प्रोसीजर से। अगर आप इसमें जो लॉक किया है उसे हटाना चाहते हैं, इसके लिए टूल्स पे फिर से क्लिक करें, प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पे जाएं, जो सीट का ऑप्शन सेलेक्ट है उसे अनसेलेक्ट कर दें। उस पर क्लिक करेंगे वो अनसेलेक्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, जो पासवर्ड आपने बनाया था, क्रिएट किया था, वो पासवर्ड यहाँ पे टाइप करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे ये डॉक्यूमेंट अनप्रोटेक्ट हो जाएगा। अब आप इसके अंदर कुछ भी एडिटिंग कर सकते हैं, कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने सेल के अंदर ट्वेल्व लिखा, ट्वेंटी वन लिखा, हमने उसको टाइप किया और फिर हमने उसे डिलीट भी किया। तो इस प्रकार से आप प्रोटेक्ट सीट, प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट की मदद से आप सीट को या डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग क्यों करते हैं? मर्ज डॉक्यूमेंट से आप अपने करंट स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को दूसरे दूसरे डेटा के साथ मर्ज कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। मर्ज डॉक्यूमेंट की मदद से आप किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को इस डॉक्यूमेंट के साथ मर्ज कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा, फिर अपने पॉइंटर को मर्ज डॉक्यूमेंट पे लेके आए। इस तरीके का बॉक्स आएगा, जहां पे भी आप जिस फाइल है उस फाइल को सिलेक्ट करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। इस तरीके का बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे एक्सेप्ट और रिजेक्ट का ऑप्शन है। अगर आप उस डेटा को अपने सीट पे एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं चाहते हैं तो रिजेक्ट पे क्लिक कर देंगे।
यहाँ पे फ़िल्टर का ऑप्शन दिया हुआ है। फ़िल्टर के ऑप्शन की मदद से आप डेट टाइम, किस डेट को डेटा है उस डेटा को आप यहाँ से फ़िल्टर कर सकते हैं। यहाँ से आप डेटा को सेलेक्ट भी कर सकते हैं। रेंज का ऑप्शन दिया हुआ है। कमेंट में आप कुछ कमेंट टाइप कर सकते हैं अगर कुछ आपको लिखना है तो। इस प्रकार से आप मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। अब आप आगे के विकल्प गैलरी और मीडिया प्लेयर का है। अब आप आगे के विकल्प गैलरी और मीडिया प्लेयर का उपयोग करके दिखाएँ, जैसे कि आप इनके बारे में पहले से ही सीख चुके हैं। आइए अब वीडियो को देखकर जानते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं गैलरी और मल्टीमीडिया ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, गैलरी की मदद से आप अपने सीट पर किसी भी क्लिप आर्ट को आप इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, गैलरी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया गया। तो इस तरीके के यहाँ बहुत सारे गैलरी का ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी दिए हुए हैं, जिस कैटेगरी के भी आपको क्लिप आर्ट चाहिए आप उसको सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक क्लिप आर्ट को सेलेक्ट किया, इसको इंसर्ट करने के लिए राइट क्लिक किया और कॉपी पे क्लिक किया। तो अब आप देख सकते हैं ये जो आपकी सीट है उस सीट के ऊपर ये क्लिप आर्ट आ गया है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। आप इसको ड्रैग करके कहीं पे भी रख सकते हैं अगर इसका आप यूज़ करना चाहते हैं, जैसे आप जिस प्रकार से भी आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक क्लिप आर्ट को इंसर्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से आप अगर अपनी सीट पे कोई मल्टीमीडिया जैसे कि कोई पिक्चर या फिर कोई वीडियो या फिर कोई ऑडियो को इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। टूल्स पे जाएंगे, फिर मल्टीमीडिया पे, मल्टीमीडिया प्लेयर पे क्लिक कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरीके का बॉक्स आएगा, यहाँ ओपन पे क्लिक करेंगे। जहाँ पे भी आपका मल्टीमीडिया सेव है वहाँ से आप इसे ओपन करके अपने सीट पे ला सकते हैं। हमने एक वीडियो को सिलेक्ट किया, ये ओपन का बटन इस पर क्लिक करेंगे तो ये इंसर्ट हो जाएगा, क्योंकि हमें इसको सीट पे इंसर्ट नहीं करना था। अगर आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप ओपन पे क्लिक कर देंगे तो ये मल्टीमीडिया जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो आपके सीट पे आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप गैलरी और मल्टीमीडिया का उपयोग कर सकते हैं। अब आप कुछ नए फॉर्मूलों के बारे में सीखेंगे, जैसे कि text, left, right, Mid, search, substitute, trim. आइए अब लेफ्ट फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। लेफ्ट फॉर्मूला की मदद से आप किसी Text में लेफ्ट साइड से कितने कैरेक्टर को देखना चाहते हैं अथवा दिखाना चाहते हैं तो आप लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। लेफ्ट के लिए सिंटैक्स होता है equal to left text inverted comma के अंदर सेमी कॉलन इन्वर्टेड कोमा के अंदर नंबर, देन ब्रैकेट क्लोज। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। लेफ्ट फॉर्मूला की मदद से आप कोई भी कैरेक्टर जो भी Text लिखा हुआ है उसे आप लेफ्ट साइड से कितने कैरेक्टर को आप फाइंड करना चाहते हैं, निकालना चाहते हो, उसे आप निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम सीट वन पे जाएंगे। यहाँ पर हमने कुछ डेटा को टाइप कर रखा है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने नेम, सर नेम, ईमेल आईडी इस तरीके के एक डेटा हमने यहाँ पे टाइप किया है। एक सेल के अंदर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब इस ईमेल आईडी में से हम चाहते हैं जो फर्स्ट नेम है वो यहाँ से निकल के आए। उसके लिए हमने इस सेल में यहाँ पे फर्स्ट नेम टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद हमने यहाँ पे इक्वल टू जो लेफ्ट फॉर्मूला का सिंटैक्स है वो हम टाइप करेंगे यहाँ पे equal to left bracket start. यहाँ पे Text पूछ रहा है, जिस सेल के अंदर हमें कोई Text फाइंड करना है उस सेल को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, सेमी कॉलम, फिर यहाँ पे नंबर। तो लेफ्ट साइड से कितने नंबर को यहाँ पे हमें टाइप करना, लिखना चाहते हैं वो नंबर हम यहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे कि फर्स्ट ईमेल आईडी में पंकज लिखा हुआ है, पंकज सिक्स कैरेक्टर का है, हम हमें फर्स्ट नेम पंकज लिखना है तो हमने यहाँ पे सिक्स टाइप किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया। एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो ये सिक्स कैरेक्टर तक फाइंड करेगा और यहाँ पे जो भी सिक्स कैरेक्टर तक लिखा है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे पंकज लिखा हुआ आ गया। अगर इसको यहाँ से कॉपी डाउन करेंगे, यहाँ से नीचे से ड्रैग करेंगे तो हर एक ईमेल आईडी के जो सिक्स कैरेक्टर है वहाँ तक लिखा हुआ आ जाएगा। तो इसी प्रकार से ये पूरे फर्स्ट नेम को फाइंड नहीं कर सकता। हो सकता है किसी ईमेल आईडी में चार फर्स्ट नेम चार कैरेक्टर को हो, किसी में छः से ज़्यादा हो, तो इस तरीके से वो सिर्फ छः कैरेक्टर को फाइंड करेगा। तो इसको हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। हमने दूसरे कॉलम के अंदर लेफ्ट लिखा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अब हम इसी मेल आईडी के अंदर से फ़र्स्ट नेम को फाइंड करने के लिए इक्वल टू लेफ्ट टाइप करेंगे, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। इसके साथ में हम फाइंड फॉर्मूला का भी उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे इक्वल टू लेफ्ट ब्रैकेट को स्टार्ट किया। इस सेल को हमने सेलेक्ट कर दिया, जिसके अंदर से हमें फाइंड करना है, उसे हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया। फिर हम यहाँ पे फाइंड करेंगे। फाइंड का उपयोग हम इसीलिए कर रहे हैं, मान लीजिए हमारे पास ये ईमेल आईडी है, हम चाहते हैं जहाँ तक ये डॉट आ रहा है, डॉट से जो पहले जितने भी है लेटर वो यहाँ पे आ जाए। तो इसके लिए हमने फाइंड के अंदर क्या करेंगे, इस डॉट को हम पहले फाइंड कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे फाइंड डबल कोट के अंदर डॉट को हमने यहाँ पे लिखा सेमी कॉलन। अब इस डॉट को किसके अंदर फाइंड करना है, जो सी टू सेल है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ पे ईमेल आईडी लिखा है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने सी टू सेल को सेलेक्ट किया। सी टू सेल सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज माइनस वन कर दिया। माइनस वन हमने इसीलिए यहाँ पे किया क्योंकि इस डॉट से पहले का कैरेक्टर जितने भी है हमें उसे फाइंड करना है, इसलिए हमने यहाँ पे माइनस वन किया। अगर माइनस वन नहीं करेंगे, यहाँ पे दो डॉट है, अगर यहाँ पे मान लीजिए प्लस करते तो इस डॉट के बाद के कैरेक्टर को फाइंड करता। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, जहाँ जिस ईमेल आईडी में डॉट लिखा है तो ये डॉट से पहले के कैरेक्टर को लेफ्ट साइड से फाइंड करेगा। जब आप इसे ड्रैग करेंगे तो आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इसको ड्रैग किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं पंकज अंकित दीपिका यादव एट जी मेल, यहाँ पे पूरा था, यहाँ पे कहीं भी डॉट नहीं था तो इसलिए पूरा जीमेल तक लिया। यहाँ पे अविनाश, इसमें अविनाश में डॉट था तो यहाँ पे अविनाश लिखा है। तो जहाँ जहाँ पे डॉट था ये वहाँ वहाँ तक की वैल्यू को इसने यहाँ पे फाइंड किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप लेफ्ट और फाइंड की मदद से आप सरनेम फर्स्ट नेम को आप फाइंड कर सकते हैं। लेफ्ट साइड से जो भी कैरेक्टर आप फाइंड करना चाहते हैं उसे आप फाइंड कर सकते हैं। आइए एक और एग्जाम्पल के द्वारा सीखते हैं लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू लेफ्ट ब्रैकेट को स्टार्ट, फिर जिस सेल के अंदर भी आप फाइंड करना चाहते हो उस सेल को सेलेक्ट कर लें। हमने उस सेल को सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन लगाया हमने यहाँ पे।
सेमी कॉलम के बाद हम फिर से फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे इसके साथ। तो हमने यहाँ पे फाइंड लिखा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट स्टार्ट किया हमने, किसे फाइंड करना है वो यहाँ पर टाइप करेंगे। हमें इस ईमेल आईडी के अंदर एट को फाइंड करना है, तो हमने यहाँ पे एट लिया, एट को टाइप किया डबल कोट के अंदर। आप देखते हैं वीडियो में हमने इन्वर्टेड कॉमा के अंदर एट को फाइंड किया। सेमी कॉलन लगाएंगे। सेमी कॉलन लगाने के बाद किस सेल के अंदर हमें फाइंड करना है उस सेल को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे सी टू सेल हमारा है, तो सी टू सेल को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे सी टू सेल को सिलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज माइनस वन। इसके अंदर क्या होगा, जहाँ पे भी एट लिखा है, एट से पहले जितने भी लेटर हैं उसको फाइंड करेगा। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, जहाँ जहाँ पे एट लिखा हुआ है ये उसको फाइंड, उससे पहले के लेटर को फाइंड करेगा। यहाँ पर आप देखते हैं पंकज डॉट शर्मा, जब आप इसको नीचे ड्रैग करेंगे जितने भी एट से पहले, एट द रेट से पहले जो लिखा हुआ है टेक्स्ट, उसको यहाँ पे फाइंड करके यहाँ पे लिख देगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप सिंटैक्स में फॉर्मूला को देख सकते हैं याद रखने के लिए। तो इस प्रकार से आप लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब राइट फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। राइट फॉर्मूला की मदद से आप किसी टेक्स्ट में राइट साइड से कितने कैरेक्टर देखना चाहते हैं और दिखाना चाहते हैं तो आप राइट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। राइट के लिए सिंटैक्स होता है equal to right inverted comma के अंदर टेक्स्ट सेमी कॉलम इन्वर्टेड कॉमा के अंदर नंबर ब्रैकेट क्लोज। आइए वीडियो की मदद से अब आप राइट फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं राइट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। राइट फॉर्मूला की मदद से आप जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है किसी भी सेल के अंदर, तो उसके राइट साइड से आप लेटर को फाइंड कर सकते हैं। कितने लेटर को फाइंड कर सकते हैं ये आप, ये आपको डिफाइन करना होगा। जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक कॉलम के अंदर, एक सेल के अंदर हमने लास्ट नेम लिखा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें इस ईमेल आईडी में से जो लास्ट के लेटर्स लिखे हैं, जैसे कि कॉम, उसको फाइंड करना है लास्ट के, तो उसके लिए हम राइट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। तो इसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू राइट यहाँ पे टाइप किया, फिर हमने सेल को सिलेक्ट किया।
सेमी कॉलम लगाने के बाद इस ईमेल आईडी में से कितने कैरेक्टर आपको राइट साइड से यहाँ पे टाइप कराने हैं चाहिए, उतने कैरेक्टर उतने नंबर वहाँ पे आप टाइप कर लेंगे। हमने यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम लगाने के बाद नंबर लिखा हुआ है। जितने भी नंबर आपको नंबर ऑफ़ कैरेक्टर चाहिए, वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने यहाँ पे थ्री लिखा, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया। ये राइट साइड से थ्री कैरेक्टर को काउंट करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉम लिखा हुआ आ गया। जब इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो भी राइट साइड से तीन कैरेक्टर लिखे हुए हैं, उसको यहाँ पे काउंट करके यहाँ पे हर एक का यहाँ पे आंसर बता दिया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। राइट फॉर्मूला को आप फाइंड फॉर्मूला के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप किसी पर्टिकुलर वर्ड को फाइंड कराना चाहते हैं कि इस सिंबल के बाद ही उसे फाइंड करें। और हर एक जितने भी ईमेल आईडी हैं तो मान लीजिए कि हर एक ईमेल आईडी में डॉट या एट आते हैं तो आप चाहते हैं कि डॉट या एट के बाद ही फाइंड करें और उसकी वैल्यू नीचे ड्रैग करने पे चेंज ना हो। तो इसके लिए आप फाइंड के साथ इसका यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू राइट लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, जो भी Text है हमारा, जो भी सेल के अंदर हमने टाइप किया उसको सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया, फिर हम यहाँ पे फाइंड, यहाँ पे हम लेंथ फॉर्मूला को यूज़ करेंगे पहले। लेंथ फॉर्मूला का काम क्या है, जो भी ये लेंथ काउंट करता है कि आपका जो भी कैरेक्टर है उसमें कितने टोटल कैरेक्टर हैं। तो लेंथ फॉर्मूला यहाँ पे इस ईमेल आईडी को पहले काउंट करेगा कि इसके अंदर कितने टोटल कैरेक्टर हैं। फिर हमने जो टोटल कैरेक्टर है उसमें से हम माइनस करेंगे, माइनस फाइंड। अब हम ढूंढना है कि हमें किसे फाइंड कराना है। हमने यहाँ पे डॉट को ढूंढा, इन्वर्टेड कोमा के अंदर हमने यहाँ पे डॉट लिखा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सेमी कॉलम, और फिर उस सेल को सिलेक्ट कर लेंगे जिसके अंदर ये डॉट है, उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से फाइंड, हमने यहाँ पे फिर से फाइंड फॉर्मूला का यूज़ किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। इस बार हम एट को फाइंड कर रहे हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे एट को टाइप किया इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, फिर सेमी कॉलन लगाया, फिर उस सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया।
ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को तीन बार हमने यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज किया तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कॉम लिखा हुआ आ गया। तो इसका काम क्या है कि इसने यहाँ पे पहले फाइंड, पहले यहाँ पे राइट साइड का फॉर्मूला यूज़ किया, फिर उसके बाद हमने लेंथ जो टोटल यहाँ पे इसने काउंट किया, उसके बाद हमने उसमें से माइनस कराया, फाइंड को पहले डॉट माइनस कराया, फिर एट को माइनस कराया। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे सिर्फ लास्ट का जो लेटर है कॉम, यहाँ पे सिर्फ कॉम लिखा हुआ आ गया। आप फॉर्मूला को दोबारा देख सकते हैं एड्रेस बार के अंदर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि हमने इस फॉर्मूला का किस तरीके से यूज़ किया है। हमने यहाँ पे लेंथ की मदद से पहले काउंट किया, फिर डॉट और एट के बीच में जितना भी पहले लिखा हुआ है उसको हमने यहाँ पे माइनस कर दिया, तो लास्ट का जो कॉम बचा हुआ सिर्फ यहाँ पे कॉम लिखा हुआ आ गया, लास्ट के थ्री लेटर्स। उसको हमने नीचे की साइड ड्रैग किया, जब आप देखते हैं ड्रैग किया तो सिर्फ जो डॉट के बाद में जितने भी लास्ट के जो सी ओ एम कॉम लिखा हुआ है सिर्फ वही यहाँ पे आ रहा है। तो इस प्रकार से आप राइट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब मिड फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। मिड फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप अगर आपको किसी Text के बीच में से कितने कैरेक्टर को देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप मिड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। मिड फॉर्मूला के लिए सिंटैक्स होता है इक्वल टू मिड ब्रैकेट के अंदर text semicolon start semicolon number. ये सभी चीज़ें इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होंगी। आइए अब वीडियो की मदद से मिड फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मिड फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। मिड फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी वर्ड्स के या किसी भी ईमेल आईडी के बीच में से किसी भी कैरेक्टर को आप फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक कॉलम में मिड लिखा, अभी हम यहाँ पे इक्वल टू मिड टाइप करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू मिड टाइप किया, यहाँ पे Text लिखा है, किस Text के अंदर से आपको कैरेक्टर फाइंड करने हैं उस Text को सेलेक्ट करेंगे। हमने सी टू सेल जो इसमें ईमेल आईडी लिखा है उसको हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया, फिर स्टार्ट नंबर, आपको किस नंबर से स्टार्ट करना है, इस ईमेल आईडी के अंदर कितने नंबर से आपको स्टार्ट करना है वो नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे, कहाँ से आप कैरेक्टर को फाइंड करना चाहते हैं। हमने यहाँ एट के बाद जो कैरेक्टर लिखा है उसके बाद हमें फाइंड करना है, हमने उसको पहले काउंट किया, वहाँ 14 आ रहा था तो हमने यहाँ पे 14 टाइप किया, सेमी कॉलम। अब कितने कैरेक्टर चाहिए, जितने कैरेक्टर आपको यहाँ पे टाइप कराने हैं लाने हैं वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। हमें 4 चाहिए थे, हमने यहाँ पे किया। तो अब आप देखते हैं at G M A type हुआ, जो फोर्टीन नंबर पे है वो यहाँ पे एट आ रहा है, हमें एट के बाद में चाहिए तो इसीलिए हम एक नंबर आगे यहाँ पे करेंगे। तो हम यहाँ पे फोर्टीन की जगह फिफ्टीन करेंगे। हमने यहाँ पे फॉर्मूला बार में क्लिक किया, वहाँ पे एडिटिंग कर रहे हैं, जैसा वीडियो में देख सकते हैं। हमने नंबर यहाँ पे चेंज किया फोर्टीन और फिर हमने एंटर बटन हिट किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जीमेल फाइव करेक्टर के लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे हमने लास्ट में फोर लिखा था, इसलिए फोर करेक्टर तक ही आया यहाँ पे। तो हम यहाँ पे फाइव कर देंगे। हमने यहाँ पे फाइव टाइप किया। अब देख सकते हैं जीमेल में टोटल पाँच लेटर हैं। तो यहाँ पे पूरा जीमेल लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप मिड फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मिड फॉर्मूला कि हर एक में, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जीमेल जीमेल आए, तो अगर यहाँ से आप ड्रैग करेंगे तो नहीं आएगा, क्योंकि हो सकता है यहाँ पे हर एक कैरेक्टर का अलग अलग कुछ आए कि एट की संख्या कितने नंबर पे है, जीमेल की संख्या कितने नंबर पे है, तो इस प्रकार से ये पूरा प्रॉपर नहीं आएगा। इसके लिए हम फाइंड फॉर्मूला का यूज़ करेंगे। मिड फॉर्मूला के साथ हम फाइंड फॉर्मूला को यूज़ करके हम एग्जैक्ट सिर्फ जीमेल को ही यहाँ पे टाइप करा सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे कराते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम mid formula equal to mid type करेंगे। जिस सेल के अंदर भी हमें वैल्यू फाइंड करना है वो सेल को हम सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमें इसमें जीमेल को फाइंड करना है, इसको सेलेक्ट किया, सी टू सेमी कॉलन लगाया। सेमी कॉलन लगाने के बाद हम एक और फॉर्मूला यहाँ पे ऐड करेंगे, फाइंड फॉर्मूला का। हमने यहाँ पे फाइंड फॉर्मूला का किया है। हमें क्या फाइंड करना है, हमें एट फाइंड करना है, क्योंकि हमें एट के बाद जीमेल लिखा हुआ है, इसीलिए हमने यहाँ पे एट को यहाँ पे फाइंड कराया। इन्वर्टेड कोमा के अंदर हमने यहाँ पे एट को टाइप किया, सेमी कॉलन लगाया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हमने सेल को सिलेक्ट किया जिसके अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है, जिसके अंदर हमें फाइंड करना है। ब्रैकेट क्लोज किया। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद हमने इसमें प्लस वन किया। प्लस वन हमने इसीलिए किया यहाँ पे क्योंकि एट के बाद में जीमेल लिखा हुआ है, इसीलिए ये फाइंड करेगा एट के बाद। एक एट के बाद में जी लिखा हुआ है तो ये एक आगे ट्रांसफर हो जाएगा, तो वहाँ से ये फाइंड करना स्टार्ट करेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर सेमी कॉलन फाइंड, फिर से हमें फाइंड करेंगे। अब हम यहाँ पे फाइंड किया है डॉट को, तो हमने इन्वर्टेड कोमा के अंदर डॉट टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सेमी कॉलन, और हम उस सेल को सिलेक्ट कर लेंगे जिसके अंदर हमें फाइंड करना है, जैसे आपको जैसे कि आपको वीडियो के अंदर दिखाया जा रहा है। सेमी कॉलन लगाया, फिर से हम फाइंड करेंगे ब्रैकेट स्टार्ट। आप चाहें तो इसे, इस जो सिंटैक्स यहाँ पे यूज हो रहा है उसको कॉपी पेन पे लिख भी सकते हैं, जिससे आपको ये फॉर्मूला याद रहे, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। माफ़ कीजिएगा, हमने यहाँ पे सेमी कॉलम के बाद हमने उस सेल को सेलेक्ट किया। यहाँ पे इस सेल को सेलेक्ट करने के बाद हम इस ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया। फिर से हम यहाँ पे फाइंड करेंगे, ब्रैकेट स्टार्ट किया, इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट, फिर से हम एट को फाइंड करेंगे, इन्वर्टर को इन्वर्टेड कॉमा क्लोज, सेमी कॉलम, फिर जिस सेल के अंदर हमें फाइंड करना है उस सेल को हम सेलेक्ट करेंगे, फिर ब्रैकेट क्लोज माइनस, फिर से हम यहाँ पे फाइंड करेंगे एट, एट को हम फिर से फाइंड कर रहे हैं, सेमी कॉलम, जिस सेल के अंदर हमें फाइंड करना है उस सेल को हमने सेलेक्ट किया फिर से, ब्रैकेट क्लोज माइनस वन। यहाँ पे पहले दो बार इन्वर्टेड कोमा था, इसीलिए पहले जितने भी डॉट से पहले जो भी लिखा है उसको माइनस कर देगा और जो एट के बाद लिखा है सिर्फ उसको फाइंड करेगा। यहाँ पे दो डॉट लिखा है, इसलिए हमने इतना कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला का यहाँ पे यूज किया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमने ब्रैकेट को क्लोज किया, यहाँ पे हमने ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन हिट किया, तो यहाँ पे जीमेल लिखा हुआ आ गया। आप इसको और फॉर्मूला को फिर से देख लें, यहाँ पे equal to mid bracket start C two जो सेल हमारा है जिसके अंदर ईमेल आईडी लिखा है, सेमी कॉलम फाइंड, फिर हमने एट को पहले फाइंड किया उसके अंदर इन्वर्टेड कोमा के अंदर, फिर semi colon C two plus one यहाँ पे हमने किया, प्लस वन हमें एट के बाद वैल्यू को फाइंड करना था। फिर हमने फिर से फाइंड किया, इस बार हमने डॉट को फाइंड किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्वर्टेड कोमा के अंदर डॉट, फिर सेमी कॉलम जिस सेल के अंदर लिखा हुआ सी टू, फिर फाइंड, फिर से हमने एट को फाइंड किया यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा के अंदर at semi colon C two bracket close किया हमने यहाँ पे दो बार, फिर माइनस फाइंड, फाइंड हमने फिर से एट को यहाँ पे फाइंड किया, आप वीडियो में देख सकते हैं इन्वर्टेड कोमा के अंदर एट सेमी कॉलम सी टू फिर माइनस वन। आप इस फॉर्मूला को लिख सकते हैं याद रखने के लिए, इसको जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको समझ नहीं आएगा, इसीलिए आपको दो तीन बार प्रैक्टिस करना है।
उसके बाद अब जब हम नीचे ड्रैग करेंगे, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, तो जो इसके लास्ट नेम है जीमेल, सिर्फ वहाँ पे यही आएगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। या फिर जो जो हमने इसके यूज़ किया, जैसे यहाँ पे याहू है तो याहू आ गया, हॉटमेल है तो हॉटमेल आ गया, सिर्फ यही यहाँ पे कॉपी हुआ। तो इस प्रकार से आप Mid फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प सर्च का है। सर्च के द्वारा आप अपने Text में किसी वर्ड को ढूंढ सकते हैं कि वह किस नंबर पर है। यह केस सेंसिटिव नहीं होता, मतलब कि आप चाहें उस वर्ड को स्मॉल लेटर में टाइप करें या कैपिटल में। सर्च के लिए सिंटैक्स होता है equal to search find text semicolon text semicolon position. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं सर्च का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सर्च फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सर्च फॉर्मूला से क्या होता है? सर्च फॉर्मूला के द्वारा भी आप किसी भी Text के अंदर किसी लेटर को अगर फाइंड करना चाहते हैं, सिंबल को फाइंड करना चाहते हैं, तो आप उसकी पोजीशन को फाइंड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू सर्च टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ब्रैकेट को स्टार्ट किया, फिर फाइंड Text, जिस Text को भी आपको फाइंड करना है, जिस लेटर को भी फाइंड करना है, उसे आपको इन्वर्टेड कोमा के अंदर टाइप करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने double quote Gmail close double quote semicolon, फिर उस सेल को हमने सेलेक्ट किया जहाँ पे Text लिखा हुआ है, फिर position one bracket close, enter button को हिट करेंगे तो जो जीमेल लिखा है उसकी यहाँ पे पोजीशन आ जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टींथ नंबर पे यहाँ पे जीमेल लिखा हुआ है। सर्च फॉर्मूला केस सेंसिटिव नहीं होता है, अगर इसको हम कैपिटल लेटर में भी लिखें या स्मॉल में भी लिखें तो भी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एड्रेस बार में जाके हम फॉर्मूला को एडिट कर रहे हैं, वहाँ पे हमने क्लिक किया और जो जीमेल लिखा था उसको हमने डिलीट कर दिया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे। और फिर हमने यहाँ पे कैपिटल में जीमेल को लिखा, फिर हमने एंटर बटन को हिट किया तो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे 15 ही लिखा हुआ आया, इसके पोजीशन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हमने एक और जगह में जीमेल को फाइंड किया था फाइंड की मदद से, जैसे कि आप एड्रेस बार में देख सकते हैं यहाँ पे इक्वल टू फाइंड। अब हम यहाँ पे जीमेल को डिलीट करेंगे, जीमेल को डिलीट करके अब हम इसमें कैपिटल में टाइप करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं एड्रेस बार के अंदर हमने यहाँ पे कैपिटल में टाइप किया और एंटर बटन को हिट किया। जैसे एंटर बटन को हिट करेंगे तो ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, यहाँ पे वैल्यू लिखा हुआ है क्योंकि ये एरर है इसके अंदर, क्योंकि जो फाइंड का फॉर्मूला होता है वो केस सेंसिटिव होता है। ये सिर्फ जैसे लेटर में लिखा है, जिस केस में भी लिखा है, उसी केस को ये फाइंड फाइंड करेगा। वो स्मॉल में लिखा था तो आपको यहाँ पे स्मॉल में ही लिखना होगा। फिर हमने इसको एडिट किया और उसको हमने स्मॉल में लिखा। लेकिन सर्च के अंदर आप किसी भी केस में लिखें, स्मॉल में लिखें, कैप्स में लिखें, तो भी ये फाइंड करेगा।
तो इस प्रकार से आप सर्च फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला के उपयोग से आप अपने पुराने Text की जगह पर नए Text में बदल सकते हैं। इसके लिए सिंटैक्स होता है equal to substitute bracket start text semicolon search text semicolon new text semicolon occurrence. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला की मदद से आप कोई भी पुराने लेटर्स को, वर्ड्स को आप नए वर्ड के साथ आप बदल सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे Sanju dot Sharma one two one at, यहाँ पे जो जीमेल की स्पेलिंग है वो गलत है। अगर आप उसे गलत स्पेलिंग को सही स्पेलिंग के साथ रिप्लेस करना चाहते हैं तो इसके लिए हम सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे इक्वल टू सब्स्टिट्यूट, आपको जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे टाइप किया ब्रैकेट को स्टार्ट, फिर Text सर्च जिसे आपको सर्च करना है। जो यहाँ पे गलत स्पेलिंग लिखा है हमें पहले हम उसे सेलेक्ट करेंगे। पहले उस सेल को सेलेक्ट करना है जिसके अंदर आप चेंजेस करना चाहते हैं, जिसे आप बदलना चाहते हैं, पहले सेल को सेलेक्ट किया हमने, फिर सेमी कॉलम, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो भी रॉन्ग स्पेलिंग है जिसे आप बदलना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे टाइप करेंगे इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे जी एच मेल टाइप किया इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, सेमी कॉलम, फिर जो नए वर्ड के साथ आप रिप्लेस करें न्यू Text, न्यू Text यहाँ पे लिखें वो भी इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। तो हमने यहाँ पे न्यू Text के अंदर जीमेल लिखा, सेमी कॉलम, फिर अक्रेंस वन, यहाँ पे अक्रेंस में वन टाइप करें और फिर ब्रैकेट को क्लोज कर दें। क्लोज करने के बाद आप देखेंगे जो ईमेल आईडी यहाँ पे नया टाइप होगा वो एकदम करेक्ट ईमेल आईडी जो अपने Sanju dot Sharma one two one at Gmail dot com जो अपने नए वर्ड के साथ रिप्लेस किया था। तो इस प्रकार से आप सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। आइए एक और एग्जाम्पल के द्वारा हम सीखते हैं इसका उपयोग कैसे करते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू सब्स्टिट्यूट यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ब्रैकेट को स्टार्ट किया।
अब उस सेल को हम फाइंड करेंगे जिसके अंदर आप चेंजेस करना चाहते हैं। तो हम उस सेल को पहले फाइंड किया। यहाँ पर आप देखते हैं Avinash Thakur dot Avinash dot Thakur at Gmail dot com हमने उस सेल को टाइप किया। सेमी कॉलम इन्वर्टेड कॉमा अब हमें इसके अंदर से डॉट को हटाना है। तो इसके लिए हम जो अविनाश ठाकुर है, पहले उसे हम अविनाश ठाकुर यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने दूसरे वाला सेल जो Deepika Yadav at Gmail dot com है, हमें उसके अंदर चेंजेस करने हैं। तो हमने उस सेल को यहाँ पे चेंज किया, यहाँ पे हमने सी फोर लिखा सेमी कॉलम फिर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हमने यहाँ पे Deepika Yadav semi colon inverted comma के अंदर जिसे हमें बदलना है जिसके नए वर्ड के साथ तो हमने यहाँ पे दीपिका डॉट यादव हमने यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इन्वर्टेड कॉमा क्लोज किया सेमी कॉलम और अकरेंस में हम यहाँ पे वन टाइप करेंगे, आपको वन ही टाइप करना है। फिर ब्रैकेट को हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे। एंटर बटन को हिट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे Deepika dot Yadav at Gmail dot com लिखा हुआ आ गया। जो पहले वाले ईमेल आईडी है उसके अंदर डॉट नहीं था, जो सेकंड वाले ईमेल आईडी जो हमने जिसे सब्सटीट्यूट किया वहाँ पे डॉट लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप सब्सटीट्यूट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आपके डेटा में किसी भी Text में से एक से ज़्यादा स्पेस है तो आप उस स्पेस को ट्रिम फॉर्मूला की मदद से हटा सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। ट्रिम फॉर्मूला की मदद से जो भी आपने Text लिखा है, अगर उसके अंदर एक्स्ट्रा स्पेस दिया हुआ है तो उस स्पेस को वो कम कर देगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे कंप्यूटर लिखा और कुछ स्पेस दिया। तो अभी हमें यहाँ पे पता नहीं चल रहा है कि इसके अंदर स्पेस है या नहीं। तो इसके लिए हम पहले लेन फॉर्मूला का यूज़ करेंगे, जिससे हमें लेन फॉर्मूला की मदद से जो भी आप इसके अंदर कैरेक्टर या स्पेस लिखा है उसको यहाँ पे काउंट करता है। तो हमने यहाँ पे इक्वल टू लेन जो भी Text है हमने उसको यहाँ पे सेलेक्ट किया। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, कंप्यूटर वाले सेल को हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को एक बार प्रेस किया। जैसे एंटर बटन को हम यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स आ रहा है वो टोटल 11 आ रहा है। तो इस कंप्यूटर के अंदर जो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स है वो 11 है, जबकि यहाँ पे टोटल कंप्यूटर कैरेक्टर 7 होते हैं। तो अगर हमें इसे कम करना है इसके स्पेस को, तो हम ट्रिम फॉर्मूला को यूज करेंगे। तो हमने यहाँ पे इक्वल टू ट्रिम लिखा और उस वाले सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब हम इसे काउंट करेंगे कि इसके अंदर नंबर ऑफ कैरेक्टर कितने हैं।
equal to length हमने यहाँ पे एल एन लेंथ टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट। जो हमने ट्रिम की मदद से जो स्पेस कम किया था हमने उसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नंबर ऑफ़ कैरेक्टर आ रहा है वो यहाँ पे एट आ रहा है। जो पहले हमने टाइप किया था वहाँ पे नंबर ऑफ़ कैरेक्टर इलेवन आ रहा है। जो पहला वाला कंप्यूटर लिखा था उसके अंदर स्पेस दिया हुआ था, जो सेकंड वाला कैरेक्टर है उसके अंदर स्पेस कम करके यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फ़ाइल को सेव करें और फिर अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज आप सभी ने टूल्स मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखा, जैसे कि spelling, detective, goal seek, solver, scenario, share document, merge document, protect document, cell content और कुछ फॉर्मूलों के बारे में सीखा जैसे कि left, right, mid, find, search, substitute, length और ट्रिम।